मिलकर बैठे हैं महफिल में जुगनू सारे, ऐलाने ये है कि सूरज को हटाया जाए। नाना वाले फिर हाँ हाँ कह करके पलटू राम मत भूलिए कि मुंबई माया नगरी है, वहाँ आपकी कलाकारी नहीं चलने वाली है। बिहार के लोकतंत्र की धरती पर जिनका अपना अस्तित्व और ठिकाना नहीं, वो चले हैं देश के प्रधानमंत्री बनाने। वह विलन जो गरीबी के उत्थान कल्याण के लिए चारा तक चुरा लिया।
मुंबई में हो रहा है इंडिया का महाजुटान, आज पता चलेगा महागठबंधन का किसके हाथों में जाएगा कमान। लेकिन बीजेपी के अंदर भूचाल मचा हुआ है इस बैठक को लेकर के, इस महाजुटान को लेकर के। नमस्कार, आप देख रहे हैं deswanews और मैं हूं आपके साथ कुमार कौशिक। जी हां, आज मुंबई में महाजुटान होने जा रहा है, तीसरी बैठक होने जा रही है और तमाम विपक्षी दल के नेता एकजुट होकर के बैठक करेंगे, विचार मीमांसा करेंगे और कयास लगाया जा रहा है राजनीतिक गलियारे में कि आज फैसला हो जाएगा कि महागठबंधन यानी कि इंडिया का कमान कौन संभालेगा, किसके हाथों में कमान होगा। लेकिन बीजेपी के खेमे में इस बैठक को लेकर के तमाम तरह की चर्चाएं हो रही हैं, भूचाल जैसे मचा हुआ है। बिहार बीजेपी के नेता प्रतिपक्ष vijay kumar sinha C M nitish को लेकर के जम करके निशाना साधे हैं, उनके ऊपर जम करके उन्होंने कटाक्ष किया है, पूरे महागठबंधन पर उन्होंने कटाक्ष किया है। किस तरीके से nitish kumar को उन्होंने आड़े हाथों लिया है, आप खुद सुन सकते हैं।
बिहार के लोकतंत्र की धरती पर जिनका अपना अस्तित्व और ठिकाना नहीं, वो चले हैं देश के प्रधानमंत्री बनाने। वाह क्या कमाल है, मिलकर बैठे हैं महफिल में जुगनू सारे, ऐलाने ये है कि सूरज को हटाया जाए। I N D I A जिसका मतलब है, लोग कहते हैं इस्लामी तुष्टिकरण, नेपोटिज्म, वंशवादी, डिस्ट्रक्टिव इटालियन अलायंस के फ्लॉप कलाकारों को मुंबई में ऑडियंस शुरू हो रहा है। अपने रियल कैरेक्टर पर झूठ, फरेब और झांसे का मुहर लगाकर भारत की जनता को गुमराह और भरमाने का, लूटने का, उसकी गाड़ी कमाई पर डाका डालने का एक नया खेल शुरू होगा। नाना वाले फिर हाँ हाँ कह करके पलटू राम मत भूलिए कि मुंबई माया नगरी है, वहाँ आपकी कलाकारी नहीं चलने वाली है। घिसी पिटी डायलॉग से भारत की जनता को आप लोग केवल मनोरंजन दे सकते हैं, मगर राजनीतिक जनसेवा और राष्ट्रहित में आप लोग केवल एक विलेन हैं। वह विलेन जो आज़ादी के पचहत्तर वर्षों गरीबी हटाओ का नारा दिया, वह विलन जो गरीबी के उत्थान कल्याण के लिए चारा तक चुरा लिया, वह विलन जो जनता को भ्रष्टाचार के खाई में ढकेल दिया, वह विलन जो समाज को जातीय जहर के लहर के कहर से प्रभावित कर करके जातीय नरसंहार कराया, ये नहीं चलेगा। अब देश इक्कीसवीं सदी के भारत में दो दलीय व्यवस्था में जा रही है। एक दल राष्ट्रभक्त, चरित्रवान, ईमानदार और भ्रष्टाचार मुक्त भारत का संकल्प ले रहा है, तो दूसरा दल जातीय जहर से समाज को लड़ाने का, तुष्टिकरण की राजनीति से देश को कमजोर करने का, भ्रष्टाचारियों वंशवादियों की जामात बना रहा है। अब इसी पर निर्णय होगी, देश की जनता इसी पर अपना जनादेश देगा।
तो मुंबई माया नगरी है और वहां पे पलटू राम की चलने वाली नहीं है, ये बात कह रहे हैं नेता प्रतिपक्ष विजय कुमार सिन्हा। कह रहे हैं कि मुंबई माया नगरी है, वहां पर cm nitish kumar जी आपका चलने वाला नहीं है, चाहे कुछ भी कर लो, कोई भी बैठक कर लो। तो देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहिए deswanews के साथ। deswanews के यूट्यूब चैनल को अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, बेल आइकन दबाना नहीं भूलिए, साथ ही कमेंट बॉक्स में सुझाव भी देते रहिए और Facebook पेज को फॉलो करना नहीं भूलिए। धन्यवाद।
सिर्फ खबर दिखाना deswanews का मकसद नहीं, deswanews की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए। deswanews पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।